देख रहे हैं nation News, मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए लगभग सभी राजनीतिक दल अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। वो चाहती है कि इस बार के चुनाव में वो किसी भी तरह बिहार की सत्ता अपने पाले में कर सके, जिसको लेकर वो लगातार एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं कि वो चाहते हैं कि किसी भी तरह जनता उनके तरफ आए और उन्हें वोट करे। इस बीच चिराग पासवान ने यह ऐलान कर दिया है कि इस बार के बिहार विधानसभा चुनाव में वो जदयू से ज़्यादा सीटें जीतेंगी। दरअसल बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए चिराग पासवान ने औरंगाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, जहां उन्होंने कहा कि इस बार के चुनाव में नीतीश कुमार की विदाई जो है वो लगभग लगभग तय हो गई है। इस बार के चुनाव में नीतीश कुमार का विदाई तय माना जा रहा है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस बार के चुनाव में लोजपा और भाजपा की संयुक्त सरकार बनेगी और उन्होंने नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा और कहा कि नीतीश कुमार नहीं चाहते हैं कि उन पर कोई भी उंगली उठाए या कोई भी सवाल करे, इसलिए वो मुझे नापसंद करते हैं। चिराग पासवान ने साथ ही साथ यह भी कहा कि इस बार के चुनाव में यह लगभग जनता भी चाहती है कि बिहार में बदलाव हो और जो बिहार में बदलाव की हवा दौड़े और लोजपा के इस बार सरकार बने। चिराग पासवान ने यह भी साफ कर दिया है कि वो किसी भी परिस्थिति में महागठबंधन के साथ नहीं जाएंगे। हालांकि वो बीजेपी के साथ रहेंगे और चुनाव जीतने के बाद वो बीजेपी के साथ ही सरकार बनाएंगे। साथ ही साथ चिराग पासवान ने यह भी कहा कि लोगों के बीच में यह भ्रम फैलाया जा रहा है कि वो मुख्यमंत्री की रेस से बाहर हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। वो इस बार के चुनाव में मुख्यमंत्री की रेस में वो भी शामिल हैं। इसके साथ ही चिराग पासवान ने नीतीश कुमार को लेकर कहा कि नीतीश कुमार खुद के दम पर कभी चुनाव लड़ना नहीं जानते हैं, वह दूसरे के कंधे पर रखकर गोली चलाते हैं। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि इस बार के चुनाव में वो किसी भी तरह करके जनता का दिल जीतेंगे। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation News के साथ। नमस्कार।